हेलो बच्चों, आज की क्लास में हम डिस्कस कर रहे हैं हमारे प्रायिकता चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो Board Exams में आ सकते हैं। तो करें स्टार्ट। तो ये हमारे एमसीक्यू यानी बहुविकल्पीय प्रश्न हैं, तो इन्हें सॉल्व करने के लिए हमें पहले क्वेश्चन को ध्यान से देखना होगा, उसे सॉल्व करेंगे तब हम एक आंसर इसमें से चूज कर सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी संख्या किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है? तो हमें पता है कि किसी भी घटना की प्रायिकता जो है या तो वो ज़ीरो के बराबर होती है या ज़ीरो से बड़ी होती है, या तो वो एक के बराबर होती है या एक से छोटी होती है, यानी या तो ज़ीरो से कम नहीं हो सकती और एक से बड़ी नहीं हो सकती। तो ज़ीरो से कम का मतलब हो गया कि वो माइनस में नहीं जा सकती। तो यहाँ हमें ये नंबर माइनस में दिख रहा है, यानी ये प्रायिकता नहीं हो सकती। सेकंड क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी संख्या किसी घटना की प्रायिकता हो सकती है? अब यहाँ ना वर्ड्स को बहुत ध्यान से देखना है। यहाँ वर्ड यूज हो रहा था नहीं हो सकती है और यहाँ है हो सकती है, यानी हमें देखना है कि कौन सी प्रायिकता हो सकती है। तो यही हम कॉन्सेप्ट जो हमने पहले यूज़ किया है इसी को यूज़ करेंगे। पहली चीज़ प्रायिकता हो सकती है, ये वाली तो नहीं होगी क्योंकि ये माइनस में है। ये 1.004 है यानी 1 से ज़्यादा हो गई तो ये भी नहीं होगी। इस केस में 18/23 अगर हम इसे दशमलव में बदले तो ये 1 से कम आएगा, यानी प्रायिकता ये हो सकती है। और वैसे भी एक तरीका और बताती हूँ आपको, अगर हमारा जो हर है यानी ये जो डिनोमिनेटर है ये अंश से बड़ा है तो वो प्रायिकता हो सकती है। इस केस में क्या है, हमारा जो हर है वो अंश से छोटा है तो अपने आप ही वैल्यू 1 से ज़्यादा आएगी। तो हम ये भी चेक कर सकते हैं जहां हर छोट हमारा बड़ा है अंश से तो वो प्रायिकता पॉसिबल है। नेक्स्ट देखते हैं आप आगे क्वेश्चन क्या दिया हुआ है हमें, कोई घटना होने की संभावना ना के बराबर हो तो उसकी प्रायिकता किसके पास होगी। यानी एक घटना है जो ना के बराबर है, यानी उसकी प्रायिकता ज़ीरो भी नहीं है और ज़ीरो के आसपास है, तो हमें देखना है सबसे क्लोज ज़ीरो के कौन है। तो यहाँ हम देखें तो सबसे क्लोज ज़ीरो के वैल्यू 0.001 है, तो ये इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट, एक अंकीय अभाज्य संख्याओं में से एक संख्या यादृच्छा चुनी गई, यह संख्या सम होने की प्रायिकता होगी। अब हमें क्या करना है, अभाज्य संख्याएं वो भी एक अंकी हैं और उसकी सम होने की प्रायिकता। तो अब एक अंकीय अभाज्य संख्याएं कौन-कौन सी होती है, 2, तीन, पाँच और सात। इनमें से सम संख्या कौन सी है? सम संख्या सिर्फ यहाँ पर दो है, तो यानी कुल ऑप्शन हमारे पास हो गए चार और वांछनीय परिणाम सिर्फ एक है। तो प्रायिकता क्या हो गई? एक बटा चार, यानी चौथे का उत्तर हो गया एक बटा चार। अब पांचवा प्रश्न क्या है? जब एक पासे को फेंका जाए तो तीन से कम विषम संख्या आने की प्रायिकता होगी। पासे को फेंकने पर हमें क्या-क्या परिणाम मिलते हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। कुल परिणाम तो छः हो गए। अब तीन से कम विषम संख्या, विषम संख्या कौन सी है हमारी? एक होती है हमारी विषम संख्या, फिर तीन, फिर पाँच, और हमें चाहिए तीन से कम, तो फिर अकेला एक ही रह गया। तो प्रायिकता क्या हो गई? कुल परिणाम छः और वांछनीय परिणाम सिर्फ एक, यानी एक बटा छः। नेक्स्ट देखते हैं अब क्या है। रश्मि के पास एक पासा है जिसके छह सतह पर निम्न अक्षर दिए हैं, A B C D A C. यदि वह पासा एक बार फेंके तो सी आने की प्रायिकता क्या होगी? तो कुल परिणाम तो यहाँ पर हमें छह दिख गए, तो कुल परिणाम छह, वांछनीय परिणाम अब सी हमें कितनी बार मिल रहा है? दो बार मिल रहा है सी, तो वांछनीय परिणाम हो गए दो, तो दो बटा छः। और फिर हम इसे इसके सरलतम रूप में लाएंगे, तो दो एकम दो, दो तिया छः, तो प्रायिकता क्या आ गई? एक बटा तीन। तो ये ऑप्शन करेक्ट हो गया हमारा। फिर आगे हमें क्या दिया है? ताश के बावन पत्तों में से एक पत्ता यादृच्छा निकाला जाता है। यदि तस्वीर वाला पत्ता नहीं आने की घटना ई है तो ई के कुल परिणामों की संख्या होगी। अब हमें बताना है कि ई जो है वो तस्वीर वाला पत्ता ना आए, तो हमें पता है कि तस्वीर वाले पत्ते हमारे पास बारह होते हैं, तो हमारे पास ई का जो कुल परिणाम होगा, यहाँ पूरे घटना का कुल परिणाम नहीं पूछा गया, सिर्फ ई का कि वो तस्वीर वाला पत्ता, तो वो बारह है, तो ऑप्शन डी जो है वो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया। आगे देखें, आगे हमारे पास है दिए गए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनें, यानी फिर वही एमसीक्यू है हमारा। यदि किसी घटना के होने की प्रायिकता पी हो तो इसके ना होने की प्रायिकता क्या होगी? तो हमें पता है किसी घटना के होने की प्रायिकता और उसके ना होने की प्रायिकता का जो योग होता है वो हमेशा एक के बराबर होता है। तो हमें चाहिए ना होने की प्रायिकता, यानी पी बार हमें चाहिए, तो वन और ये पी यहाँ पर माइनस का बन के आया, यानी वन माइनस पी, तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि P जीत बराबर x बटा बारह और P हार बराबर एक बटा तीन तो x का मान, यानी जीतने की प्रायिकता दी हुई है और हारने की प्रायिकता दी हुई है एक ही घटना में, उसमें x की वैल्यू। तो वही हमें रूल लगाना है कि जीतने की प्रायिकता प्लस हारने की प्रायिकता बराबर एक, यानी x बटा बारह जमा एक बटा तीन बराबर एक। अब हम यहाँ एलसीएम लेंगे तो एलसीएम कितना आ जाएगा हमारे पास बारह, ये हो गया हमारा x और ये हो गया चार बराबर एक। और जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो x हो जाएगा बारह माइनस चार यानी आठ। तो ये ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट ऑप्शन हो गया। संख्याओं एक दो तीन से लेके पंद्रह में से यादृच्छिक एक संख्या चुनी गई, क्या प्रायिकता है कि वह चार की गुणज है? चार की गुणज, चार से विभाज्य, इसका मतलब है कि वो चार के पहाड़े में आए। तो चार के पहाड़े में अब देखें, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार चौक सोलह। अब सोलह तो पंद्रह से ज़्यादा हो जाएगा, यानी हमें इन तीन संख्याओं पे रुकना पड़ेगा। तो ये तीन हो गए हमारे वांछनीय परिणाम और कुल परिणाम एक से पंद्रह तक पंद्रह हो गए। तो हमारे पास प्रायिकता हो गई वांछनीय परिणाम बटे में कुल परिणाम, यानी तीन बटा पंद्रह, और इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो आ गया एक बटा पाँच। नेक्स्ट, जो वर्ष लीप वर्ष ना हो उसमें तिरपन सोमवार होने की प्रायिकता होगी। अब तिरपन सोमवार किस प्रकार से होंगे? हमें पता है एक हफ्ते में कितने दिन होते हैं? सात। तो हम लीप वर्ष ना हो, लीप वर्ष नहीं है यानी तीन सौ पैंसठ दिन का होगा वो वर्ष, इसको हम सात से भाग कर लेते हैं। सात पंजे पैंतीस, ये एक बचा पाँच उतार लिया, सात दूनी चौदह और ये रह गया एक, यानी बावन हफ्ते तो कंप्लीट हैं। एक दिन बच रहा है, वो दिन सोमवार से लेके रविवार के बीच में कोई भी हो सकता है। तो यानी हमारे पास कुल ऑप्शन है सात, सात दिन होते हैं ना एक हफ्ते में, और उसमें से हमें इस एक दिन को चुनना है। तो प्रायिकता हो गई एक बटा सात। नेक्स्ट क्या है अब, एक बैग में छह लाल और पांच नीली गेंदें हैं। एक गेंद यादृच्छा से निकाली गई, नीली गेंद आने की प्रायिकता होगी। अब बैग में छह लाल हैं और पांच नीली गेंद हैं, तो कुल गेंद कितनी हो गई? छह जमा पाँच बराबर ग्यारह। तो ये तो हमारे कुल परिणाम हो गए। ठीक है, हमें क्या चाहिए जो हमारे लिए वांछनीय, हमें जो चाहिए, हमें चाहिए नीली गेंद। नीली गेंद कितनी है? पाँच। तो प्रायिकता हो गई वांछनीय परिणाम बटे में कुल परिणाम, यानी पाँच बटा ग्यारह। क्लियर?
नेक्स्ट आ जाते हैं सिक्स क्वेश्चन में। यहाँ हमें क्या दिया है, मैथमेटिक्स के अक्षरों में से एक अक्षर चुना गया, उस अक्षर के स्वर यानी वॉवल होने की प्रायिकता। अब वॉवल हमारे कौन कौन से होते हैं, ए, ई, आई, ओ और यू. तो अब इनमें से देखते हैं यहाँ कौन कौन से यूज हुए। ए दिख रहा है, ई दिख रहा है, ए फिर से आ गया और आई। तो चार वॉवल्स दिख रहे हैं यहाँ पर। और मैथमेटिक्स में टोटल कितने अल्फ़ाबेट्स हैं वो भी काउंट कर लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। तो कुल परिणाम है हमारे पास ग्यारह, जिसमें से हमने देखा कितने वॉवल्स हो रखे हैं, चार, चार स्वर हैं। तो वांछनीय परिणाम बटे में कुल परिणाम यानी चार बटा ग्यारह। सेवंथ क्वेश्चन देखें, दो सिक्के एक साथ उछाले गए, अधिक से अधिक एक चित आने की प्रायिकता। अब जब हम दो सिक्के उछालेंगे तो हमारा जो सैंपल स्पेस है वो क्या बनेगा? हो सकता है पहले पे हेड हो, दूसरे पे टेल, या दोनों पे हेड हो, या पहले टेल दूसरे पे हेड, और या दोनों पे टेल। तो कुल परिणाम तो चार हो गए। अब वर्ड यूज हुआ है अधिक से अधिक एक चित, यानी मैक्सिमम एक हमारे पास टेल हो सकता है, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं, मतलब उससे कम तो हो सकता है, ज़्यादा नहीं हो सकता। तो अब मैक्सिमम टेल एक इसके पास दिख रहा है और एक इसके पास, इससे ज़्यादा यानी दो नहीं हो सकते, पर कम तो हो सकते हैं ना, यानी टेल ज़ीरो भी हो सकता है, जो ये केस है। तो हमारे पास तीन आ गए। तो कुल परिणाम एक, दो, तीन, चार और उसमें से वांछनीय परिणाम यानी तीन बटा चार। तो प्रायिकता हो गई तीन बटा चार। तो बेटा ये सारे वन मार्क क्वेश्चंस हैं जो एमसीक्यू में पूछे जाते हैं। इन्हें टिक करने से पहले एक बार सॉल्व ज़रूर करके कंफर्म कर लीजिए कि आंसर आप सही मार्क कर रहे हैं या नहीं। तो इसी टाइप के और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक keep practicing and enjoy maths.